और इसके बाद प्रधानमंत्री मीडिया को संबोधित भी करेंगे नमस्कार साथियो नमस्कार साथियो संसवत का यह सत्र अत्यनत महत्वपुण है देश आज़ादी के अमरित महोत्सव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आज़ादी के अमरित महोत्सव के निमित रचनात्मक सकारात्मक जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कि कदम उठा रहे हैं और आज़ादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोई कोई दाईत्व निभानिय का प्रयास कर रहा है यह खबरें यह अपने आप में भारत के उजवल भविश्य के लिए सुप्र संकेत है कि कल हमने देखा है पिछले दिनों कि सम्मिधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा कि देश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसद का यह सत्र और आगे वाने आज वाले वह सत्र आजहादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आजहादी के अमरुत महुत सब का जो स्पिरीट है उस्पिरीट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह 17 बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्मग निर्णवा वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविश्य में संसथ को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तराजु पे तोला जाए नकी किसने कितना जोर लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसथ में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारत्मग काम हुआ हम चाहते हैं कि सरकार हर विशे पर चर्चा करने के लिए त्यार है खुली चर्चा करने के लिए त्यार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है और आज़ादिक अम्रुक्त भावत्सव में हम ये भी चाहेंगे कि सवाल भी हो सवाल भी हो सवाद में शांती भी हो हम चाहते हैं सवाद में सरकार के खिलाप सरकार की नीतियों के खिलाप जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसत की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युवा पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकट परिश्थिति में भी देश ने सो करोर से अधीक दोजीच कोरोना वैक्सिन और अब हम बेर सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं नए वेरियन की खबर भी हमें और सतर्क करती हैं और सज़क करती हैं मैं साउसक के सभी साथ्यों को भी कि सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं आप सभी साथ्यों को भी सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सब का उत्तम स्वास्त देश स्वास्यों का उत्तम स्वास्त ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रास्विक कि देश के असी करोर से अधिक नागरिकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों इसलिए प्रधान मंत्री गरीब कर लेंड योजना से अनाच मुक्त मेह देनी की योजना चल रही हैं अब इसे मार्च दोहजार बाइस तक कि समय कि आगे कर दिया गया है कि करिब 2,60,000 करोड रुपिय की लागत से अच्छी करोड से अधिक देश वासियों को कि गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है कि मैं आशा करता हूं कि इस सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जूल करके करें सामान ने मानवी कि आशा अपेक्षाव को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद तो संसत के शीत कालीन सत्र से ठीक पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने मीडिया को संभोधित करते हुए काफी महत्वपून बाता हैं प्रधान मंत्री ने कही हैं प्रधान मंत्री ने कहा है कि ये सत्र काफी महत्वपून है देश आजादी का अमरित महुत्सव इस वक्त मना रहा है आजादी के दिवानों के जो सपने थे उनको पूरा कर